अधियो, नमसका चातियो एक बार फिर आप साब का सवागत ah द्कराण आज के वीडियो में दोस्तों अभी लास्ट बीडियो में आप लोगं से बोला था कि एक वीडियो और शेयर करूंगा और उस बीडियो में parfait stock के उपर बात करेंगे मैंने पैनी स्टॉक का एक portfolio बनाया है जो screen में आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा तो चलिए start करते हैं इसके उपर detail बात करते हैं मैंने कैसे stock को select किया है क्यों select किया हुआ है कितना investment किया है और मेरा target कैसा है ठीक है कौन-कौन सी stocks में मुझे profit मिल रहा है और कौन-कौन सी stocks में अभी नुकसान चल रहा है यह detail में आप लोगो share करूँगा वीडियो हो सकता है थोड़ा बड़ा बने लेकिन आखरी तक दिखेगा अगर आप penny stocks में investment करना चाहते हैं अभी overall इसमें मैं लगभग 3,45,000 investment किया हूं current value 4,16,000 है आज की date ठीक है और overall profit 70,000 का है आज का day profit 8,000 का है और इसलिए मैं इसको ज़्यादा share कर रहा हूं क्योंकि अभी अभी ना इसमें बड़ा moment आ रहा है जो penny stocks मैंने purchase किया है इनमें अभी अभी 3,4 दिनों से बड़ा moment आ हुए थे तो यह एक बार नुपसान में आ गया था अभी recently lower level से मैंने थोड़ा जिन stocks को मैं थोड़ा long में बड़ा देखता हूं मतलब जिसका target मैं बड़ा देखता हूं उनमें थोड़ा accumulate भी किया लेकिन जिन stocks में अभी moment नहीं आया है या जो stock already मेरे vibe house से नीचे हैं उनमे मैं accumulate नहीं किया हूं तो थोड़ा थोड़ा accumulate भी इसमें कर रहा हूं कैसे कर रहा हूं देखे अभी देखेंगे friends तो यह penny stock का list है लगबग 15 ही stock है इसमें मतलब 15 ही stocks है और 3,45,000 का investment है अगर overall आप इसको देखेंगे तो लगबग per stock 23,000 investment हुआ है मेरा ठीक है लेकिन 23,000 ही न accumulate भी कर सकते हैं ठीक है चलिए तो अभी आप देखेंगे friends मैंने top में लगा दिया है overall profit वाले में ठीक है और यहां देखेंगे एक ही stocks जो अभी सक्ति सुगर है यह भी 13% नुक्सान में है सिंकॉम फार्मा है यह 13% नुक्सान में है और जो देखेंगे उपर में पुरुवंग करा है ठीक है 110% है profit में तो आप देखेंगे कि जो profit वाला है वो उसका size बड़ा है ठीक है मतलब मुझे profit बड़ा मिल रहा है loss कम है penny stock देखके लोग क्या करते हैं न कि देखी मेरे लिए penny stock है हो सकता है कि यह बहुत अच्छा stock भी हो penny stock इसलिए मैं मान लिया हूँ एक तो मैं इसमें swim कम investment किया हूँ लगभग 25,000 के आसपास मैं एक stock में investment किया हूँ मैं maximum 40,000 के आसपास होगा ठीक है एक stock में investment तो पहले start करता हूँ मैं 25,000 से अगर मुझे अच्छा लग गया या market movement कर रहा है inside जैसा कोई pattern बन गया या कोई जैसा pattern बन गया तो उसमें थोड़ा सा quantity और plus कर देता हूँ या stock नीची आ गया है मेरे मतलब breakout के level में ही है या retest के भाव में आ गया है थोड़ा वहाँ पर मैं और investment कर देता हूँ तो इस तरीके से maximum 50,000 से उपर मैं नहीं डालूँगा लेकिन स्टार्ट मतलब स्टार्टिंग में 25,000 से करता हूँ अगर मालों की और भी कम का stock है तो 10,000 8,000 इस तरीके से भी स्टार्ट में करता हूँ इस टॉक देख देख के ठीक है तो मैं चार्ट भी शेयर करूंगा आप लोगों को अभी थोड़ा देख सकते हैं यह पुरूवंग स्टार्ट में चाहूंगा और अगर वीडियो नहीं देख देख लीजेगा मैं यहां पर आप लोगों को शेयर करना चाहूंगा पंदराफ शेयर किया था तब मैं इस तरीके से वीडियो नहीं बनाया था तो आप लोगोंने देखा हूँगा नहीं दिखे हुँगए तो उपर आई बटन में लिंक शेयर कर दूँंगा आलमस्ट वही सब स्टॉक है इंडो इस्टार फिनाइंस ठीक है दोसों के यह पास पास से हम लोग इसको पीक किये थे आप लोगों को मैंने इसके उपर वीडियो बना के मतलब जो डेली एलाइस वीडियो पोस्ट करता हूं उसमें मैंने इसके बारे बताया था अभी दो सब्सक्राइब थाओं चल रहा है 27% प्रॉफिट में हैं इम आई सीयल ठीक है यह श्टोक ना मतलब मैं इसको क्यों लिया हूं आप जब इसके बारे में पढ़ेंगे तो बड़ा चकीत होंगे कि बड़े बड़े इस तो मापकर ना बड़े बड़े कंपनी इससे क्लाइन तो बड़े आप नाम जानते रिलाइंश जानते इस बीडिय तर्फियान थर्ड लांच हुआ था उस समय यह आया था न्यूज में तब मैं उस समय देखा था काफी बड़ा मुमेंट आगा था फिर वेट किया मैं दुबारा नीचे आया तो मैंने लिया है सुप्रीम होल्डिंग ठीक है इसको अभी-भी मैंने लिया था इसके बारे में तो मैं एक बार ने टेलीग्राम चैनल में लगबख 26-27 स्टॉक का लिस्ट शेयर किया था नॉवंबर के आसपास उसे मैं इसके बारे में आप लोगों को शेयर किया था ठीक है तो इस स्टॉक में आप इंवेश्मेंट कर सकते हैं अभी-भाव में है आटो आटो लाइन इ है ठीक है इसको चाहें तो आप लोग देख सकते हैं बर्नपूर सिमेंट मैंने लिया हुआ है उगर सुगर मैंने लिया है औरियंट बेल इसमें थोड़ा पर्चेस और करूंगा मैं औरियंट बेल को मैं थोड़ा पर्चेस करूंगा यह मुझे ना बहुत बढ़ा रीटेस इसे यहां देखेंगे तो साथ आठी स्टॉक है जो नुक्सान में चल रहा है तो यह हुआ पेनी स्टॉक्स अब देखिए अभी जो मुमेंट आ रहा है जिन स्टॉक्स में उनके बारे में और जिसमें मुमेंट नहीं आया है ठीके कहां कहां पर यह कौन-कौनसे लेवल में है जिन में और एड किया जा सकता है तो इसके उपर मैं बात करूं तो आप लोगों को दिखाना चाहूंगा मैं चार्ट मैं यहाँ पर पूरे स्टॉक को सलेट करके रखा हूं आप यहाँ पर दिखेगा ठीक है वन बाई वन करके सबसे पहले ओरियेंट बिल अच्छा आज जो सबसे ज़्यादा चलाएं इसके बारे बात करते हैं इसके बाद वापस आएंगे लिए हंदुस्तान मोटर्स फंडेमेंटल पैनी स्टोक पर नहीं देखता हूं और बगत फंडामेंटल देखना मुझे आता नहीं है थोड़ा थोड़ा लॉजिकली आता है समझने के लिए फंडामेंटल देखें पैनी स्टोक में इन्वेश् है तो इसको मैंने पर्चेस किया है कुछ दिन पहले मैंने आप लोग को वीडियो में बताया था अभी टार्गेट क्या होगा टार्गेट मेरे लिए कुछ किया हो तो पेनी स्टॉक देखके ऐसा मत करिएगा देखिए लगभग 345,000 मैंने इन्वेश्मेंट किया है अगर आप देखेंगे तो मैंने 15 इंवेश्मेंट किया है तो इच 23,000 ठीक है तो बहुत बड़ा पैसा एक स्टॉक में नहीं लगाना है अगर पेनी स्टॉक में तो भी मल्टिवेगर बन गए तो बाकी नहीं भी चलेगा तो आप प्रॉफिट में रहोगे ठीक है ऐसा तो दिखेंगे हिंदुस्तान मोटर को क्यों लिया आपको पता चला एमाई सी ल को देखेंगे ना एकड़म बॉटम में है और आने वाले दिनों में मुझे लगता ह पास जा कि यह डबलू बनेगा ठीक है तो अगर आप देखेंगे तो इंसाइड भी है तिन चार केंडल इंसाइड है मंतली इंसाइड पैटन में निकलता है मैं उसको परफिश सकता हूं अभी निकल रहा है मैं 48 लिए इसको लिए सकता है 118 की तरप का मिनिममिंट अबस्स परच्छ करना चाहिए यहां पर पता नहीं मैं कैसे नहीं देख पाई इस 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 टॉक को यहां पर्चेस करना चाहिए तो मैं थोड़ा सा बहुत ऊपर भाई किया हूं यह लगता है लेकिन ठीक परचीज जारूपय लगाया हूं उमिद करता हूं अगर मालो नीचे आ गया कि इसमें कोई स्टॉप लास नहीं है मन किया निकल जाएंगे अधरवाइस नीचे में माउका मिलेगा कहीं लगे है कि हां यहां पर एड करना चाहिए तो एड भी कर लें ठीक है तो मुझे लगता है कि अभी ठीक है इसलिए मैंने पर्चेस किया है मैं नहीं बोलूंगा कि दिनों में 25 रुपए की तरफ जाना चाहिए मिनिमा एकदम गिरा पड़ा सड़ा हुआ इस टॉप अभी निकल रहा है तेरा रुपए मैंने पर्चेस की आठार रुपए चल रहा है और मेरी ले टार्गेट ना ऑल टाइम हाई की तरफ रहेगे इससे कम कर नहीं ठीक है तो इसके बारे बहुत खराब खराब नीज है मार्केट में देखेंगे तो बट इनसाइट पैटरन का ब्रिक आउट दिया था इसलिए मैंने उसको पर्चेस किया था अभी एक बढ़िया मोमेंट दे चुआ था ओल लेडी यूं कहूं तो यह लगभग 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 ना बहुत बड़ा मोमेंट दिया है आप देखेंगे तो इसी मन्त में बहुत बढ़िया मोमेंट किया है और लगभग इस मन्त में I think 40% आसपास का मोमेंट दिया है किस मन्त में अरे बापरे यह तो 83% का मोमेंट इसी मन्त में दिया हुआ है तो बहुत बढ़ा मोमेंट आया है तो अभी इसको hold करें मेरा इसमें अभी double से ज्यादा हो गया है तो मेरे पास है इसलिए मैं hold करूंगा और मेरा target कम से कम टॉप के आस पास तक कर रहेगा ठीक है बंद पूर सिमेंट देखिए एक बार क्या था ना मैं लाइब में इसी बात कर था लड़के मों से मैं सबकूब रही मेरे इमट इंचे लेवले मुझे मिला इंट धूक जोड़ा था कद गो जोम पैसा बोटम में किरा पड़ा हुआ है तो इसलिए मैं ले लिए को प्र्चिस किया विस्लिए इसलिए मैden divide लगाए घर लगाए है अगर निकल गया नौ रूपया को पर तो फिर इसमें पूरा 25,000 या 30,000 आसपस पैसा लगा दूँगा इस ठीक है चलिए सक्टी सुगर इस स्टॉक को देखेंगे ना तो मुझे लगते आने वाले दिनों में डबलू पैटन बनेगा ऊपर जाके 55 रूपया में इसलिए मैं अब तो आह ऐसी स्टॉक्स को जो बॉटम में बॉटम पसंद आता है ठीक है जोक्त वशन लियले असको बिएरश अगर सारे ने वीशन लानिंग नहीं है मैंने तोड़ा हिस्त्री पढ़ा है इस के बारे में इसको लिया था था 224 या 242 रुपे के एक बार बढ़ी की हैं तो मैं बोफ बढ़िया मोमेंट्र लगबक शेस्व की तरफ मैं तो टार्गेट 1000 से दिखिए इसको कते रीटेस्ट दिखिए इस स्टोक को मैं पहले शेयर किया था आप लोगों के इस भाव के आसपस मैंने बताया थी कि 55 के आसपस बाई अच्छा होगा ठीक है एक बार नीचे भी आ गया था अब देखिए नीचे से ऊपर गया है तो मुझे लगता है एक सबसे बढ़िया लगता है मुझे रीटेस्ट में इसका नाम है और इंट बेल मैं इस मेना 50,000 के आसपस परिशे लगाऊंगा और लेकिन लगाऊंगा जब ए 380 के उपर जीज दिन ब्रिक आउट कर जाएगा तब मैं टेलिग्राम चले में भी शेर करूँगा इसको ठीक है इंसाइट पैटनों में दुआ करूँगा कि इस मैना मत निकले फिर निकल जाए अगले मैना अगले मैना निकल जाए अगले मैना निकल जाएगा न तो बहुत बढ़िया होगा एकदम परफेक्ट इंसाइट पैटन बन जाएगा ब्रिक आउट आ जाएगा तो टार्गेट न आसपास क्लोजिंग दिया हुआ है और मेरे लिए 400 के आसपास का टार्गेट है ठीक है तो यह रहे मेरे पेनी स्टॉक्स के हाल चार अच्छे मोमेंट दे रहे हैं कुछ में तो लगातार सर्किट लग रहा है हिंदुस्तान मोटर या फिर मैं पुरू अंकरा कहूं तो इनी स् फिर वापस चलते हैं अपने पॉर्टफोलियों में आप देखेंगे यहां पर ठीक है अभी तक देखे मैं अभी थोड़ा देर साइथ पहले बताया आप लोगों को कि जब बजार गीरा हुआ था ना तो एक बार माइनस में आ गया था ठीक है अभी जब बजार इस मैना व इस वाइन किया था उसने बाई किया है वारी रिनिवेबल और जब उसने बताया है न तो मैं बिलिव नहीं कर पाया कि मतलब ऐसा भी कोई स्टॉक रिटन दे सकता है आप अनुमान लगा थोड़ा वीडियो को पाउस्ट करो मैं मतलब ऐसा स्टॉक मुझे कभी मिला नहीं या मिला दिया होगा तो सकता मैं एसा होल नहीं कर पाया आपमेंड करों कितना में परस्ट कितना रुपतिम बाई किया होगा मंदे उसने जो बताया उसने आठ रुपय can buy पेनी golden stock कब multi wagger बन जाए पता नहीं चलता है अगर 30 stock लियाओगा 20 stock लियाओगा 10 stock बाकि 9 नहीं चले होंगे ना एक चला गया पूरी भर पाई करके जाता इसलिए winning stock एक नहीं लेना लेना है तो multiple stocks पर्चेस करना ठीक है कम से कब 8-10 पर्चेस करना उसमें से एक चला गया तो आपका बल्ले-बल्ले हो जाएगा पहिनी स्टोक कैसी है और दूसरी बात बहुत ज्यादा पैसा एक स्टॉक में नहीं लगाना है ठीक है बहुत ज्यादा पैसा एक स्टॉक में लगाना है बरावर बरावर पैसा लगाना पड़ेगा तो अगर आप नए हैं और पेनी स्टॉक्स में इन्वेश्मेंट करना चाहते तो मैं कहूंगा आवाइट करना ठीक है चल गिया है फिर लगता है कि यार यहां पर तो मुझे लाक रुपया लगा लेना चाहिए था सामने वाले को भी लग रहा होगा ठीक मैंने इसमें 25,000 रुपय लगा तो मैं होल्ड कर पाऊंगा भले आने वाले दिनों में इसका भाव 3,000,000 हो जाए या मतलब इसका करेंड बेलो 4,000,000 हो जाए 5,000,000 हो जाए मैं होल्ड कर लूंगा और 1,000,000,000 रुपया मेरे लिए बड़ी बात नहीं है क्योंकि इतना मैं अंदर नहीं आता है तो यह फिगर मैं देख चुका हूं और लेड़ी मैं देखता हूं चार लाग 5,000,000 रुपय लॉस भी देखा हूं दस लाग 12,000,000 रुपय लॉस देखा हूं इतना प्रॉफिट भी देखा हूं ठीक है तो इसलिए उतना ही पैसा लगा ना जितना अग आवभी भी बड़ा पैसा निलगाना समझधारी बहुत जरूरी है इमोशन में आके पेंने टाउमा पैसा निलगाना है ठीक है टेकनिकली लोजिकली अप ऐसे लगई समझधारी के साथ पैसफा लगए आपकी गढ़ी कमाई है आपकी पूँजी पूझी जाना नहीं आपको अच्छा लगा होगा आपने देखा मैंने पहनी स्टॉक पाई किया है जनरली मेरे जैसे यूटूबर्स इस टाइप के स्टॉक के बारें बात करना कम पसंद करते हैं क्योंकि मैं जनरली ऐसा नहीं देखता हूं बट मैं कूशिस करता हूँ कि जो मैं कर रहा हूँ कितने अच्छा होगा और कितना खराब होगा ए आच पता नहीं चलेगा ए दो साल बात प्लाट दस साल बात चलता है थीक है तो कुछ चीज़ें अपने तरप से आप लोगों को अच्छी चीज-चीजां। सके विल्योबल कॉंटेंट मैं सेयर कर सकूं यह मेरा कोशिस रहता है ठीक है वो कितना काम आता है वो तो भविस्ट बताता है ठीक है तो कुछ चीजें भविस्ट के लिए छोड़ देना चाहिए तो बहुत बड़ी-बड़ी बाते इसके उपर मैं नहीं कर रहा हूं रहा हू मैं इसके उपर बात करूँगा और उस दिन मैं बोलूँगा कि कभी मैं आपको इसके बारे में बताया था तब तो बनता है ठीक है हाँ नुकसान हो तो भी मैं शेयर करूँगा कि देखो नुकसान हो गया है मैं कभी इसके बारे में बताया था इसलिए समझदारी और अपन कमेंट करने के लिए, पहले से आप लोगों को धन्यवाद, थैंक्यू, असा करता हूँ, दोस्तों को शेयर आप वीडियो को जरू करेगा, चैनल सब्स्राइब नहीं के फ्रेंज, तो चैनल सब्स्राइब परके जरू जाएगा, मिलता हूं नेक्ट वीडियो में, तब तक ल करें!